हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Anomalous behavior of boron के बारे में। देखिए, Anomalous behavior की बात करें तो जब कोई एलिमेंट अपने ही ग्रुप के दूसरे एलिमेंट से डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करता है तो उसको हम Anomalous behavior कहते हैं। अब बोरोन की बात करें तो ये ग्रुप 13 का एलिमेंट है, तो बोरोन ग्रुप 13 के दूसरे एलिमेंट से कुछ डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करता है, तो उसके रीजन हो जाएंगे इसकी स्मॉल साइज, हाई इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी और एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल्स। अब बोरॉन्स ग्रुप 13 के दूसरे एलिमेंट से कौन-कौन सी डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करता है तो उनको हम डिस्कस करेंगे। देखिए, बोरोन की बात करें तो ये नॉन मेटल होता है, जबकि ग्रुप 13 के दूसरे एलिमेंट्स मेटल होते हैं। अब बोरोन क्रिस्टलाइन और एमॉर्फस दोनों ही फॉर्म्स शो करता है, लेकिन दूसरे एलिमेंट्स नहीं करते हैं। अब बोरोन के ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स की बात करें तो इनका नेचर एसिडिक होता है, जबकि एल्यूमिनियम और गैलियम एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। इसी तरह से अगर हम इंडियम और थैलियम के ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स की बात करें तो ये बेसिक नेचर के होते हैं। इसके अलावा बोरोन हेक्सागोन कॉम्प्लेक्स नहीं बनाता है, जबकि दूसरे एलिमेंट्स बनाते हैं। अब मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो बोरोन का मेल्टिंग पॉइंट दूसरे एलिमेंट्स के कंपैरिजन में हाई होता है। ये हो जाएगी इसकी वैल्यू। अब बोरॉन्स की बात करें तो ये वॉलेटाइल हाइड्राइड्स बनाता है, ये हो जाएंगे इसके एग्जाम्पल। गैलियम भी वॉलेटाइल हाइड्राइड्स बनाता है, लेकिन एल्यूमिनियम की बात करें तो ये नॉन वॉलेटाइल हाइड्राइड्स बनाता है और इंडियम सॉल्ट हाइड्राइड्स का फॉर्मेशन करता है। अब डाइल्यूट एसिड्स के टुवर्ड्स रिएक्टिविटी की बात करें तो बोरोन डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करता है, जबकि एल्यूमिनियम डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन करता है। इसके अलावा जो बोरोन है वो मेटल के साथ रिएक्शन करके बोराइड्स बनाता है, जबकि दूसरे एलिमेंट्स मेटल के साथ रिएक्शन नहीं करते हैं। इसके अलावा बोरोन जो है वो एलम भी नहीं बनाता है, जबकि दूसरे एलिमेंट्स एलम बनाते हैं। अब कंपाउंड्स के नेचर की बात करें तो बोरोन कोवेलेंट कंपाउंड्स बनाता है, जबकि दूसरे एलिमेंट्स आयनिक और कोवेलेंट दोनों तरह के कंपाउंड्स बनाता है। बोरोन अपनी स्मॉल साइज की वजह से कोवेलेंट कंपाउंड्स बनाता है। अब देखिए, बोरोन की बात करें तो इसमें लेस देन 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इसी वजह से इसमें इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग पावर होती है और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की वजह से इनके कंपाउंड्स स्ट्रॉन्ग लुईस एसिड की तरह बिहेव करते हैं।
और ये कई सारे कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी बनाते हैं जो कि इनकी स्टेबल ऑक्टेट एक्वायर करने की टेंडेंसी को रिप्रेजेंट करती है। अब कोवेलेंसी की बात करें तो बोरोन की मैक्सिमम कोवेलेंसी 4 होती है, जबकि दूसरे एलिमेंट्स 6 या उससे ज़्यादा कोवेलेंसी शो करते हैं। इसके अलावा बोरोन इनर्ट पेयर इफेक्ट भी शो नहीं करता है।